तो वह लाइव है तस्वीरें, मैं दिलबाग सिंह और मेरे साथ भी हैं दिलबाग सिंह। तो एक बार सभी को राम राम करेंगे।
राम राम जी, सभी को राम राम, आपके सभी दर्शकों को राम राम।
पहले भी हमने आपको दो तीन दिन पहले एक अवगत करवाया था कि कैंसर एक बड़ी बीमारी है और एक महिला जो है वो ठीक हुई है, और कई बार हमारे शरीर में कुछ ऐसी गांठें हो जाती है जिनको लेकर के हम थोड़ा सा भयभीत हो जाते हैं। हमें भयभीत नहीं होना चाहिए, लेकिन उनसे भयभीत होकर के एक शख्स हमारे साथ है, वो बताएंगे वो कहाँ गए और क्या क्या स्थिति थी, वास्तविकता क्या थी और हुआ क्या। तो दिलबाग सिंह जी पूरा बताइएगा क्या हुआ था, क्यों भयभीत हो गए थे और कहाँ पहुँचे, कैसे आराम हुआ?
जी, मैं एक वैद्य के पास दवाई लेने के लिए गया था जी।
जी।
उन्होंने थोड़ा सा इस तरफ इशारा कर दिया, भाई ये गांठें आपकी कैंसर की हैं।
जी।
तो उस टाइम पे मैं काफ़ी नर्वस हो गया था।
जी जी।
और नर्वस हो गए, मेरी स्थिति ऐसी हो गई थी एक बार तो कि मुझे चलते हुए भी थोड़े चक्कर से आने लग गए थे।
जी। एक डर एक डर बढ़ गया था।
हाँ, और एक डर सा मतलब शरीर में पैदा हो, हो गया था।
जी। फिर कहाँ पहुँचे?
तो फिर मैं यूट्यूब पे एक वीडियो देख के, आचार्य कमलकांत जी हैं महेंद्रगढ़ डिस्ट्रिक्ट में पाली गांव में, उनका राजीव दीक्षित के नाम से गुरुकुल है।
जी। जी जी। जी।
तो मैं उनके पास गया और वहाँ से दवाई खाई मैंने, वहाँ से दवाइयाँ खाई मैंने लगभग एक साल तक।
जी। एक साल तक, ठीक है जी।
हाँ। तो उसके बाद मेरे को फील,
खाने पीने में, चाल चलने में, वो बह सब,
हाँ, वो चीज़ मेरी सारी दूर होगी वहाँ से। फिर जब मैं वहाँ गया तो वो चीज़ सारी दूर होगी। हालांकि गांठें अभी भी मेरे गले में हैं, लेकिन मेरे को कोई इस चीज़ के बारे में कोई दिक्कत नहीं है।
जी जी। कोई दिक्कत नहीं है।
हाँ, और अब वो मतलब डर भी नहीं रहा उस चीज़ का, भाई वो चीज़ ख़त्म हो गया, डर ख़त्म हो गया, मुझे दिक्कत कोई नहीं है, अब मैं बिल्कुल पूरी तरह से स्वस्थ हूँ।
जी। कुछ परहेज रखे गए होंगे, दवाइयाँ चली होंगी।
हाँ, परहेज रखे जी, जैसे मेन परहेज था गेहूं का सेवन बंद कर दिया, गेहूं का आटा खाना बिल्कुल बंद कर दिया, चावल बिल्कुल बंद कर दिए खाने, और उसकी जगह पे कुट्टू, सिंघाड़ा, राजगिरा, अलसी, इन चीज़ों का आटा मिला के पीस के, और बाजरे का आटा, और फिर मूंग का, और जौ।
जी जी। जी। तो जैसे जैसे दवाइयाँ चली, कितने दिनों के बाद आराम होना शुरू हो गया, और उससे पहले जैसे जिस दिन आप गए उस दिन क्या स्थिति थी?
उस दिन तो स्थिति ख़राब थी जी मेरी थोड़ी सी, मैं फील कर रहा था ख़राब हो सकता है, स्ट्रेस की वजह से भी मैंने बना ली वो स्थिति।
राइट, जी जी जी।
हाँ, तो मेरे को फिर दो तीन महीने बाद मैं बिल्कुल मतलब अपनी नॉर्मल उसमें आना शुरू हो गया फिर तो।
दो तीन दिन के बाद शुरू हो चुके थे आप, महीने के बाद।
हाँ, दो तीन महीने बाद। हाँ, मतलब नॉर्मल उसमें आना शुरू हो गया।
तो वहाँ से जो दवाइयाँ चली, वहाँ से कितना रिलीफ, और जो लोग वहाँ कैंसर के बीमारियों के लिए इलाज लेने के लिए गए थे उनको क्या, क्या कहेंगे?
और देखो, ये कहूँगा जी मैं तो वहाँ दवाई देते हैं आचार्य जी, बहुत अच्छी दवाई देते हैं और लोगों को काफ़ी आराम मिलता है वहाँ से। क्योंकि हमारी काफ़ी लोगों से बातचीत भी होती थी, वहाँ जाते थे तो। तो वो सारे लोग तभी तकरीबन यही बताते थे, भाई हमारे को आराम है आराम है।
जी जी। जी।
तो आराम लगता है वहाँ से हमें।
आराम लगता है।
हाँ बिल्कुल, ये सही बात है।
तो आप फिट है बिल्कुल।
हाँ मैं बिल्कुल फिट हूँ जी।
यदि किसी को कोई ऐसी दिक्कत हो तो वहाँ जाने
वहाँ जाना चाहिए उसको, एक बार ज़रूर वहाँ संपर्क करना चाहिए, तो वहाँ से हो सकता है उनको इलाज बिल्कुल बढ़िया वाला इलाज मिल जाए।
जी। महेंद्रगढ़ ज़िले के पाली गांव में आचार्य कमलकांत जी हैं और हमने आपको जींद का केस भी दिखाया और अभी भी हम जींद के एक गांव में है कि यदि आपको कोई ऐसी प्रकार की बीमारी है तो आप नीचे जो नंबर दिया है उस पर आप संपर्क ज़रूर कीजिएगा और हमेशा अपने चाहने वालों को या जिनको तकलीफ़ है उनको आप बताइएगा कि इस जगह पर आप ज़रूर जाएं। और इस समय हम गांव कौन सा जी अपना?
मेरा गांव सिवाहा है जी।
एक बार पूरा परिचय दे दीजिएगा।
हाँ, मेरा नाम दिलबाग सिंह बनवाला, गांव सिवाया, तहसील व जिला जींद।
जी। जी जी। जी जी।
हाँ, ये मेरा।
तो ये हमारे साथी थे, हमारे नाम राशि थे कि इनको क्या समस्या आई, किसी डॉक्टर के पास गए। लेकिन हम आपको ये कहते हैं कि आयुर्वेद हमेशा एक चैलेंज है। आयुर्वेद ऐसा चमत्कार करता है कि उससे ऊपर कुछ नहीं हो सकता। एलोपैथी में हमारा ऐसा है, हम दवाइयाँ लेते हैं, साइड इफेक्ट हो जाते हैं, कुछ और बीमारी खड़ी हो जाती है। लेकिन आयुर्वेद हमेशा काफ़ी समय से चलता हुआ रहा है। लेकिन हमें एक ऐसा वेद चाहिए जो हमें और हमारे इस समाज को सुखी रख सके। तो दिए हुए नंबर पर आप संपर्क ज़रूर कीजिएगा। और इसके अलावा एक और बात ये बता रहे हैं कि वहाँ जो असमर्थ हैं लोग, जिसके पास पैसा नहीं है दवाइयों का, उसकी क्या स्थिति रहती है?
हाँ, ऐसे लोग भी जाते हैं वहाँ पे, तो वो शपथ दिलवाते हैं एक, भाई आपको इन इन चीज़ों से बचना पड़ेगा।
जी जी।
मतलब उन्होंने एक ऐसा चार्ट बना रखा है, इन इन चीज़ों से आपको दूर रहना पड़ेगा, जैसे भाई कोल्ड ड्रिंक का सेवन नहीं करना है या और बहुत सी बातें लिखी हुई हैं उसमें।
ठीक।
तो उसकी शपथ दिलवा के वो फ्री में भी दवाई।
मतलब बाजार की कुछ ऐसी चीज़ें जो बंद करवानी पड़ती हैं जिसकी वजह से वो दिक्कतें आती हैं।
दिक्कतें आती हैं, सिर्फ उन चीज़ों की शपथ दिलवाते हैं वो, जो हमारे जीवन में मतलब एक अच्छी बात है, उससे काफ़ी बदलाव आ सकता है अगर उन चीज़ों को भी हम छोड़ दें तो। वही शपथ दिलवाते हैं और उस आधार पे वो फ्री भी दवाई दे देते हैं।
भाई वो चार्ट हम आपको ज़रूर दिखाएंगे जिससे बड़ी बड़ी जो बीमारियां हैं वो ठीक हो जाती हैं। और डॉक्टर हमारे आचार्य जो कमलकांत हैं उनके पास आप जाइएगा। और मैं फिर बताना चाहूँगा, किसी को यदि इस प्रकार की कोई बीमारी है तो दिए हुए नीचे नंबर पर संपर्क ज़रूर कीजिएगा।